हेलो फ्रेंट्स आज में आपको बताऊंगी कि आप कैसे कैन्वा एप के थुरू एक अच्छा सा यूट्यूब थामनेल बना सकते हैं कुछी मिन्टों में बहुत जल्दी ये यूट्यूब थामनेल बन जाता है उसके लिए देखिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जा में अल्रेडी ये वाला एप इंस्टॉल है इसलिए यहां पर आप्शन नहीं आ रहा है इंस्टॉल का मैं डारेक्ट आप जहां पर इंस्टॉल है वहां से ओपन करके दिखाती हूं आपको यह आप इंस्टॉल कर लेंगे और इस तरह से इसको ओपन करना है आपको लोगो यहां से search आप कर दीजे YouTube thumbnail, यह आगे YouTube thumbnail, यह beauty का खुल किया है, beauty YouTube thumbnail, नहीं तो आप यह खोल गया है YouTube thumbnail, इसमें बहुत सारे बने हुए भी होते हैं, अगर आपको बना हुआ लेना है तो वो भी आप ले सकते हैं, नहीं तो मैं mostly blank लेती हूँ, blank से किया आप अपनी मर्जी से इस में कोई background डालना है, तो यहां से आप जाएंगे image, image में डालेंगे, यहां पर search canva library में background, देखे friends, अगर आपको अपना thumbnail free में बनाना है, तो यह जिन पर यह बना हुआ है king का, वो आपको नहीं लेना है, जो free वाले हैं, उन पर कुछ नहीं बनावा है, for example, मैंने यह कोई भ उसके बाद मुझे बनाना है मानके चलिए how to create youtube channel, यही thumbnail बनाना है, तो उसके बाद मैं जाओंगी image पर, image में यहां पर search करूँगी youtube, youtube से related है, thumbnail तो youtube search करना है, उसके बाद इसमें बहुत सारे होंगे, कोई भी आप ले लीजे, देखें यह सारे free हैं, इसमें लिखा हुआ न लगा दिया है, उसके बाद आपको यहां पर लिखना है, तो उसके लिए मैं लेती हूँ shape, शेप में जाके मुझे सबसे सही लगती है shape rectangle, यह मैं लगा दूँ यहां, इसी तरह से एक और shape लूँगी, सेम साइज की, बाकी आपके ओपर depend करते हैं, आप कैसा thumbnail बना जाते हैं, तो इस में बहुत सारे options होते हैं, आप उसमें से बना सकते हैं, तीन मैने lines बना लिए हैं, जिस पर मैं अपना title लिख दूँगी, इसको मैंने color कर दिया है black, और अब मुझे अगर इस पर लिखना है, तो मैं वापिस यहां पर जाऊंगी, टेक्स्ट, add some text of your own, यह आ गया है, enter your text, इसमें मैं कर दूँगी, how to create, how to create मैंने इस पर लिख दिया, यह black color से लिखा हुआ है अभी इस दिखने रहा है, how to create, इसके बाद एक और text मैं लिखूँगी, YouTube, only YouTube लिखूँगी ताकि YouTube थोड़ा बड़ा सा एक दम से लिख जाए, और थर्ड में मैं लिख दूँगी चैनल, देखे friends लग रहा है न, professional लिख तम थमने, इसको आप bold करना चाहते हैं, बोल्ट कर लिजे, यह आपका हो गया, बोल्ट, इस वारी पिच्चे को थोड़ा सा आप इधर करना चाहते हैं, इधर कर लिजे, और नीचे की जो space है उसमें आप दिख सकते हैं, जैसे for beginners, अगर आपको orange के उपर yellow इसका नहीं अच्छा लग रहा है तो आप color change कर सकते हैं, इसने बहुत सारे color options आजाते हैं, यह black इच्छा लग रहा है, इसके बाद आपको बस यह आपका बन के तो यहां से आपको उपर top most corner जो है right side में, दाउनलोड का option दिखेगा, यह आपको प्रेस करना है, यह आपका प्रिपेर हो गया design, यहां से अप design प्रिपेर होका आपका और आपकी gallery में save हो गया है, देखा कितनी जल्दी सिर्फ 6 मिनट में आपका यह thumbnail बन गया है, अब आप यहां जाएंगे photos में और photos में आपका thumbnail यहां पर albums में saved होगा, Canva नाम के एक album बन जाएगी आपके photos में और उसमें आपके सारे thumbnail जो भी आप Canva में बनाएंगे वो आपके save होते चले जाएंगे, यह देखे कितना professional thumbnail लग रहा है ना इसमें जहां पर आपनी YouTube की photo लगाई ना वहां पर आप अपनी photo भी लगा सकती है, और इसमें आप कुछ भी changes कर सकते हैं जैसा भी आपका topic है उसके according, मेरी आज की वीडियो आशा करती हूं आपके कुछ न कुछ help जरूर करेगी,